नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगिता, स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल boldsky में। वजन घटाने की कोशिश में जुटे लोगों के लिए सलाद काफ़ी अच्छा ऑप्शन होता है। हेल्थ कॉन्शियस लोग सलाद का सेवन ज़रूर करते हैं। हरी सब्जियों का सलाद कई पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इससे बॉडी को कई तरह के पोषक तत्व मिलते हैं। कुछ लोग दिन में एक टाइम खाने में सिर्फ सलाद खाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर सलाद गलत तरीके से खाया जाए तो वह वजन घटाने की जगह बढ़ा भी सकता है। जी हाँ, बिल्कुल ठीक सुना आपने। सुबह, दोपहर या रात, आखिर क्या है सलाद खाने का सही समय? सलाद खाते हुए सबसे पहली बात जिसका ध्यान रखना चाहिए वो है इसे खाने का सही वक्त। लोग अक्सर खाने के साथ एक प्लेट सैलेड लेकर बैठते हैं, लेकिन यह सलाद खाने का सही तरीका बिल्कुल नहीं है। अगर आप वजन कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं तो खाने से आधे घंटे पहले सलाद का सेवन करें। इससे आपको भरपूर मात्रा में फाइबर मिलेगा, साथ ही आपको कम भूख लगेगी। अगर आप फ्रूट सैलेड खा रहे हैं तो इसे दिन में ही खाएं। रात को इसका सेवन आपकी बॉडी में शुगर की मात्रा बढ़ा देता है। इसका नतीजा आपकी तबीयत खराब होना भी हो सकता है। सलाद में किसी भी तरह की ड्रेसिंग का उपयोग ना करें, इससे कैलोरीज बढ़ती हैं और आपका वजन भी बढ़ सकता है। साथ ही कभी भी साथ में कोई सॉस भी यूज ना करें। अगर आप सलाद में स्प्राउट सैलेड खा रहे हैं तो स्प्राउट सलाद खाने का सही समय दोपहर का है और बाकी नॉर्मल सलाद आप अपने डिनर से एक घंटे पहले खा सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद ज़रूर आई होगी। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।